जय साईनाथ। साई मुस्कान चैनल के सभी भक्तों को जय साई राम। मैं इंदिरा सक्सेना गाजियाबाद इंदिरापुरम से आज आप सभी को बाबा का अनुभव बताना चाहूँगी, जो शायद किसी को भी नहीं मैंने बताया, और आपको सुनकर रोंगटे भी खड़े हो सकते हैं और शायद आप बाबा के भी भक्त बन सकते हैं। मेरी बेटी चार साल की थी तो उसको एक दांतों की बीमारी जॉइंट सेल्स ग्रैनुलोमा हुआ था। अचानक से उसके एकदम से मुंह से खून आने लगा। हम लोग घबरा गए। हमने डेंटिस्ट को दिखाया। डेंटिस्ट ने बोला कि नॉर्मल है, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसके बाद फिर हम लोग करवा रहे थे तो दोबारा से उसको ज़्यादा से ब्लीडिंग होने लगी। ब्लीडिंग इतनी होती थी कि हर समय हम लोगों के हाथ में आइस लगी रखी थी। एकदम ऐसा लगता था जैसे कि बैलून फूट गया हो। फिर उसके बाद हम लोगों को किसी ने बताया कि आप दिल्ली जाइए, हम वहाँ दिखाइए। तो किसी ने हमें एक होम्योपैथी डॉक्टर का एड्रेस दिया, मयूर विहार में डॉक्टर घोषाल थे। हम उनके यहाँ गए और उनके जो फादर थे वो बहुत ज़्यादा स्पेशलिस्ट थे, लेकिन जो मैं क्लिनिक था वहाँ सिर्फ उनके बेटे ही बैठते थे। लेकिन किसी ने बताया कि आप इनके फादर को दिखाइए तो आपकी बेटी ठीक हो जाएगी। हम लोगों ने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप हमें अपने फादर के पास ले चलिए। बोले नहीं, वो तो नहीं आते हैं, आपको उनसे मिलना बड़ा मुश्किल है। फिर भी हमने बहुत रिक्वेस्ट किया कि नहीं, आप हमें प्लीज़ एक बार मिलवा दीजिए। तो उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को मानते हुए बोले ठीक है, मैं अपने घर का एड्रेस देता हूँ, फादर वहाँ मिलेंगे, आप जाइए। जैसे ही हम उनके घर गए, उन्होंने देखा, एकदम से बोले अरे ये तो बड़ी बीमारी है, कितने दिन हो गए? हम लोगों ने बताया दो तीन महीने हो गए हैं। तो बोले ठीक है, आप मेरे मंदिर में जाओ और बाबा की ऊदी रखी है, उठा के लाओ और इसके माथे पे लगा दो। हम लोगों ने ऊदी लाए और हमने उसके माथे पे लगा दी। बोले जाओ इसको खिलाना। और एक हमें उन्होंने बाबा का कैलेंडर भी दिया, बोले जाना और बाबा की पूजा करना। हम लोग लेके आए और हमने उसको घर पे फ्रेम व्रेम करवा के लगा दिया। बाबा को जानते तो थे हम लोग, लेकिन इतने भक्त नहीं थे। फिर हम लोग घर आए तो हमने बाबा की तस्वीर बनवाई और अपने मंदिर में रखी। फिर हमने यहाँ से लोधी रोड मंदिर से एक बुक खरीदी जिसमें बाबा के भजन थे और आरती थी। हम कुछ जानते ही नहीं थे आरती बाबा की क्या है, क्या भजन है। फिर हम लोग, मैं, मेरे हस्बैंड, मेरी बेटी, मेरी सास, सब लोग बैठ के एक से कीर्तन करते थे शाम के टाइम और रोज़ बाबा की आरती करते थे। आरती करते रहे करते रहे। फिर ये मेरे रहते हैं बहनोई कुलदीप सक्सेना दिल्ली में, पहले हम लोग बुलंदशहर में रहते थे। फिर हम दिल्ली आए तो यहाँ इसके घर रुके, हम बबीता के घर रुके, वहाँ भी यहाँ बाबा की आरती करते थे हम लोग।
एक दिन आरती कर रहे थे, मेरी जो बेटी थी मेरी गोदी में बैठी हुई थी और दिया जो था बाबा का ऐसे बिना हैंडल का दिया था और चौकी पे रखा हुआ था। एकदम से वो दिया इतनी तेज़ घूमने लगा और लड़की जो थी मेरी वो डर गई एकदम से, बोली मम्मी जी ये क्या हो रहा है। मेरा भाई था पीछे से बोला अरे बाबा दर्शन दे रहे हैं, तुम बाबा का जयकारा लगाओ। हमने बाबा का जयकारा लगाया, सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय, और वो दिया शांत हो गया। फिर हम लोग डॉक्टर घोषाल के यहीं जाते थे क्योंकि हमें ऐसा लगा कि ब्लेसिंग हमें वहीं से मिल रही है और बाबा ने हमें एक माध्यम बनाया है वो डॉक्टर, जिसके थ्रू हम बाबा से जुड़ते चले गए। लेकिन उसकी बीमारी बढ़ती चली गई। फिर हम लोगों ने सोचा कि हम चले शिरडी जाते हैं। शिरडी गए हम लोग, वहाँ पर समाधि पर हमने अपनी बेटी को बोला, वहाँ जो पंडित जी थे कि बाबा की समाधि से बाबा का सर लगवा दीजिए बेटी का। बोले नहीं कुछ नहीं, परेशान मत हो, ये बाबा सब ठीक करेगा। हम लोगों में एक उम्मीद जागी और हम लोग वापस आए। फिर हमने डिसाइड किया कि अब किसी, किसी अच्छे डेंटिस्ट को दिखाते हैं और होम्योपैथी जो डॉक्टर थे घोषाल, उन्होंने कहा एक बार ऑपरेट करा लीजिए। फिर अपने यहाँ डॉक्टर श्रीवास्तव हैं नोएडा में, उनसे हमने ऑपरेशन कराया। ऑपरेशन काफ़ी लंबा था तो डॉक्टर साहब ने ऑपरेशन तो किया, लेकिन हम लोग बहुत डर रहे थे। मेरे सारे रिलेटिव आए हुए थे क्योंकि ऑपरेशन इतना बट डिफ़िकल्ट बताया था। बेटी जो थी व्हील चेयर पर जा रही थी, हम सब रो रहे थे। एकदम से बोली मम्मी जी रोइए मत, मेरा ऑपरेशन बाबा करेंगे खुद। हम लोगों को लगा बेटी में भी आस्था जाग चुकी है और वो ऑपरेशन के लिए अंदर गई। डॉक्टर ने बोला आप किसको मानते हैं? बड़ा ऑपरेशन टिपिकल था, वो ऑपरेशन बहुत अच्छा हुआ है, लेकिन अभी इसकी बायोप्सी वगैरह होगी, टेस्टिंग वगैरह होगी। फिर बायोप्सी की रिपोर्ट आने से पहले हम लोग बहुत डर रहे थे, पता नहीं क्या निकलेगा क्या नहीं निकलेगा। फिर उसके बाद रिपोर्ट भी नॉर्मल थी। डॉक्टर से हमारी मीटिंग हुई, डॉक्टर बोले आप किसको मानते हैं? हमने कहा शिरडी साईं को। बोले अरे वाह, आपकी बेटी बचती नहीं, लेकिन ये बाबा की ब्लेस थी इसलिए आपकी बच्ची बची है और मैं भी शिरडी जाऊंगा। तो फिर वो पूछने लगे क्या है वहाँ का प्रोसीजर। हम लोगों ने सब एड्रेस वगैरह, धर्मशाला वगैरह जो थी उनको बताई और डॉक्टर साहब वहाँ से होके आए। लेकिन वो ज्वाइन करे हुए थे कहीं हॉस्पिटल में दिल्ली में, उनकी जॉब चली गई। बोले अरे तुम्हारा बाबा कुछ नहीं करता। लेकिन एक महीने बाद फिर हम उन डॉक्टर साहब से मिले, बोले नहीं मेरा तो बहुत अच्छा हुआ, बाबा ने मुझे भी ब्लेसिंग दिया है और मेरा देखो क्लिनिक बहुत अच्छा चल चुका। तो बस यही था कि उसके बाद से हम लोग बाबा की दिनों भक्त हो गए और हर साल शिरडी जाने लगे। बच्ची मेरी ठीक हो गई और बच्ची खुद भी अपने आप चार साल की थी, इतने भजन गाती थी, इतनी आस्था थी उसकी भी, और आज भी हम सब लोग बाबा से जुड़े हुए हैं। फिर धीरे धीरे हम लोगों ने ऐसे बुलंदशहर में घर घर ऐसा सोचा कि चलो एक बाबा का गुणगान करने के लिए एक लोगों को इकट्ठा करते हैं। दस बारह फैमिली हमने इकट्ठी की और धीरे धीरे वहाँ से हमने चालू किया साईं कीर्तन। फिर आज भी यहाँ देखो इतनी बड़ा होता है मंगल चौक पे, कुलदीप सक्सेना करवाते हैं और उस पर हम लोग भी सब जुड़े हुए हैं। उसके बावजूद भी हम लोगों ने एक साल भर का बाबा का गुणगान करने का एक दृढ़ निश्चय किया कि दस बारह फैमिली हों जो हर महीने हम लोग इकट्ठे हों और बाबा का गुणगान करें। और बाबा की असीम कृपा है हम लोगों पर।
और अभी एक रिसेंटली भी हुआ था, अभी हम लोग आगरा से दिल्ली आना था, हम लोग शादी से आए थे, हमारी ट्रेन छूटने वाली थी, टाइम ओवर हो चुका था, हम लोग ऑटो में बैठे थे, बस सब लोग हम बाबा का नाम लिए जा रहे थे कि जय साईं राम जय साईं राम, बाबा ट्रेन दिलवा देना, छूट नहीं जाए। लेकिन जैसे ही स्टेशन पर पहुँचे, ट्रेन जा रही थी और हमने उसको गार्ड को बोला भैया रोक लो, जैसे बस वाले को कहते हैं ना, ऐसे हमने उसको बोला। वो हमें डांटने लगे वहाँ से, अरे ये कोई बस थोड़ी ना है। लेकिन पता नहीं उनके दिमाग में क्या आया बाबा के नाम से, और उन्होंने हमारे लिए एक सेकंड के लिए ट्रेन रोक दी और हम सब लोग ट्रेन में चढ़ गए। हम एसी उसमें कंपार्टमेंट में चढ़े, सब लोग हमें ऐसे देखने लगे पता नहीं कौन वीआईपी आया, क्योंकि ट्रेन शायद किसी के लिए नहीं रुकती होगी। तो ऐसे ऐसे मेरे साथ बाबा के और भी चमत्कार हैं। जय साईनाथ।